अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to C S S preparation for you के अंदर हम आप लोगों के लिए लाए एच एस टी और S S T Sindh government ने जो वैकेंसी का अनाउंस की है उसके मुतालिक हम अपनी वीडियो बना रहे हैं। तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। मैं आपको पीछे भी बता के आया हूँ कि यूनिसेलुलर वो जिसको हम अपनी आंखों से देख नहीं सकते, जिसमें उमेबिया है, पैरामेशियम है, और ये उमेबिया और पैरामेशियम एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है जिनको हम माइक्रोस्कोप के थ्रू देखते हैं और ये कीचड़ में पाए जाने वाले मुख्तलिफ़ किस्म के लिविंग ऑर्गेनिज्म है। ये हमें अपनी आँखों से नहीं दिखाई देंगे, इनको देखने के लिए हमें जो है वो माइक्रोस्कोप का यूज़ किया करना पड़ता है, जिसमें बैक्टीरिया, उमेबिया, पैरामेशियम, यूलगेनोकम, ये सब के सब यूनिसेलुलर कहा जाता है। अब आते हैं कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन। ये कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है कि इसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की कॉलोनीज़ बनी होती है जिसमें वॉलवेक्स वगैरह आ जाते हैं और वो यूँ कह लें कि लेबर पार्टी की तरह काम वगैरह करते हैं। They are not depend on each other, never from any multi cellular structure. ये कोई मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर से नहीं बने होते और ना ही ये किसी यानी जो अपने आप के ऊपर डिपेंड करते हैं। ये यूनिसेलुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म से ये अपनी ज़िंदगी खुद जीते हैं, जिसमें वॉलवेक्स, वॉलवेक्स एक ग्रीन किस्म का अलजी है। ये हम आगे जाके हम आपको वॉलवेक्स के बारे में मज़ीद बताएंगे। उसके बाद आते हैं मल्टी सेलुलर। हाँ, मल्टी सेलुलर ऐसे ऑर्गेनिज्म है जिनको हम अपनी आंखों से देख सकते हैं। जो चीज़ें हम अपनी आंखों से देखें उसको मल्टी सेलुलर कहते हैं। जो चीज़ हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते उसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़े उसे यूनिसेलुलर कहते हैं। मल्टी सेलुलर के अंदर पेड़ पौधे, इंसान, परिंदे, चरिंदे जितनी भी वो मल्टी सेलुलर कहा जाता है। अब यहाँ पर मेरे सामने एक मस्टर्ड प्लांट है जिसको साइंटिफिक नेम दिया गया है ब्रासिका कैम्पेस्टर्स, इसका साइंटिफिक नेम है। इसके बारे में पढ़ेंगे। मस्टर्ड प्लांट जिसको हम सरसों का बोलते हैं, यानी साग, इसकी सब्ज़ी भी हमने खाई होगी, सरसों का साग बोलते हैं जिसको, ये वो पौधा है। तो इसमें देखेंगे कि कौन कौन सी चीज़ें आती है। इसके जो ऊपर फूल होते हैं जिसको फ्लावर कहा जाता है, और फूलों के ऊपर एक भूस लगा होता है जिसको फ्लावर बड कहते हैं, और इसके अंदर फलियां लगी होती है जिसके अंदर सरसों के बीज होते हैं, फ्रूट बोलते हैं। और इसमें से बड़े जो पत्ते होते हैं उसको यंग लीफ कहते हैं, फिर जो बड़े पत्ते सूख जाते हैं उसको ओल्ड लीफ कहते हैं। तो आप ये देख सकते हैं इनकी हाइट कम से कम अगर बताई गई है तो 1.5 मीटर बताई जाती है, यानी एक मीटर से 1.5 डेढ़ मीटर, यानी एक मीटर से डेढ़ मीटर इसकी जो है वो लेंथ बताई जाती है। और इनका जो रंग होता है वो येलोइश रंग होता है। और ये प्रोड्यूस क्या करते हैं, सीड प्रोड्यूस करते हैं, बीज जो है वो देते हैं। और इनके जो लीव्स होते हैं उसको हम वेजिटेबल के तौर इस्तेमाल भी करते हैं। हम सर्दियों में देखेंगे, ये सर्दियों में जो है वो बनाई, ये सर्दियों में जो है वो यूँ कह लें कि ये क्रॉप्स सर्दियों में होती है, गर्मियों में इसको नहीं जो है वो नहीं बना सकते। तो इसको हम सर्दियों में जो है वो इस्तेमाल करते हैं, इनकी सब्ज़ी खाने लायक होती है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरा ये लेक्चर बहुत पसंद आएगा। इंशाल्लाह हम अपनी जो है वो नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम जो है फ्रॉग को पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, शुक्रिया।